नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Dr. Mahipal Singh Rathore और आज इस लेक्चर में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा Microsoft कंपनी के द्वारा Telangana राज्य में बनाए जाने वाले नए Data Centre के बारे में। ये दुनिया में Microsoft के सबसे बड़े डेटा सेंटर्स में से एक होगा। यूएसए के बाहर ये इनका सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट बन जाएगा। लगभग दो बिलियन डॉलर का सेंटर है ये, पंद्रह हजार करोड़ रुपए का, और इसके लिए प्रपोजल Telangana सरकार को दिया जा चुका है। लेकिन आखिर इन डेटा सेंटर्स में ऐसा होता क्या है और भारत में इस इंडस्ट्री में इतनी तेजी क्यों आ रही है, क्या आकलन है भविष्य के इस इंडस्ट्री के बारे में, हम इन सभी पॉइंट्स की चर्चा करेंगे आज इस लेक्चर में। आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहता हूं कि Unacademy ऐप पर आप मुझे इस आईडी पर फॉलो कर सकते हैं। वहां पर मेरे प्लस कोर्सेज या स्पेशल क्लासेस की updates आपको प्राप्त हो जाएंगी। आज और कल तीन स्पेशल क्लासेस होने वाली हैं, इनके लिंक आपको पहले कमेंट में वीडियो के नीचे मिल जाएंगे। इन क्लासेस को जरूर ज्वाइन कीजिए। आपको अगर इस लेक्चर का पीडीएफ डाउनलोड करना है तो इस टेलीग्राम चैनल पर आपको वो मिल जाएगा। और अगर UPSC एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy ऐप के माध्यम से आप तैयारी कर सकते हैं बिल्कुल कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से। आपको यहाँ पर मेंस, प्रीलिम्स दोनों की क्लासेस, मेंस की test series, prelims test series, printed किताबें और ऑप्शनल की कोचिंग विथ टेस्ट सीरीज यहाँ पर मिल जाएगी। ये पूरा तैयारी का जो पैकेज है ये आपको एक फ्रैक्शन ऑफ कॉस्ट पे पड़ेगा जो आप कहीं ऑफलाइन या ऑनलाइन इंस्टीट्यूट्स में अवेल करते हैं उससे। लेकिन ये प्राइसेस फर्स्ट अगस्त से बढ़ने वाली हैं, इससे पहले ही आप इस ऑफर का फायदा उठाइए। 45% डिस्काउंट इस वक्त ऑनगोइंग है। महिपाल कोड यूज करेंगे तो आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा। 49,680 होगा फॉर वन ईयर। तो इसके लिए आप नीचे दिए गए लिंक्स पर क्लिक करें। Telangana सरकार के minister for IT and industry K T Rama Rao Microsoft company के उच्च अधिकारियों से कई महीनों से डिस्कशंस कर रहे हैं regarding the development of a data centre. पिछले हफ्ते कई मीडिया रिपोर्ट्स में ये बात सामने आई कि Data Centre बनना तय हो चुका है, बस अब ये डिसाइड होना बाकी है कि एक ही लोकेशन पर बड़ा Data Centre बनेगा या फिर मल्टीपल लोकेशंस पर छोटे-छोटे सेंटर्स बनने वाले हैं। Microsoft कंपनी खुद Data Centre अपना हैदराबाद सिटी में ही डेवलप करना चाहती है। हालांकि अभी तक लोकेशन पर कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं आया है, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली हैदराबाद ही लोकेशन होगी क्योंकि Microsoft का कई सालों से वहां पर डेवलपमेंट सेंटर पहले से है, अच्छा खासा प्रेजेंस है, Microsoft के ऑफिसेस भी हैं हैदराबाद में। तो यहाँ पर इन्होंने अपना पहला डेवलपमेंट सेंटर 98 में ही ओपन कर दिया था और ये Microsoft का largest research and development centre है उनके हेडक्वार्टर के बाहर। Microsoft कंपनी का हेडक्वार्टर कहाँ है? अमेरिका के वॉशिंगटन राज्य में रेडमंड नाम के शहर में। इस Data Centre की लागत दो से सवा दो बिलियन डॉलर आने वाली है, which is fifteen to eighteen thousand crore rupees. और जैसे ही ये प्रोजेक्ट पूरा होगा तो Microsoft कंपनी का अमेरिका के बाहर ये सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट बन जाएगा। आइए अब जानते हैं कि ये Data Centre होता क्या है। देखो, एक फ्यूचरिस्टिक बहुत ही मॉडर्न Data Centre कुछ इस प्रकार का आपको नजर आएगा, जिसमें लाइन से अलमारियों जैसे स्ट्रक्चर बने हुए हैं, इनको हम कहते हैं रैक, और इनके अंदर हार्ड ड्राइव्स रखी हुई हैं। तो जैसे आपके कंप्यूटर में एक हार्ड ड्राइव होती है, वैसे ही इन अलमारियों में बहुत सारी हार्ड ड्राइव्स स्टोर्ड हैं। इनके साथ एक प्रोसेसर जुड़ा होता है जो इनको चलाता है, और एक सिंपलिस्टिक Data Centre का रैक कुछ इस प्रकार का नजर आता है। तो लिटरली एक अलमारी है जिसके अंदर बहुत सारी हार्ड ड्राइव्स को रखा गया है। लेकिन इन हार्ड ड्राइव्स की ज़रूरत क्यों पड़ती है? देखो, हमारे कंप्यूटर में जो हार्ड ड्राइव है उसकी साइज़ ज़्यादा बड़ी नहीं होती और ना ही वो 24 घंटे चालू रह सकती है। तो मान लो कि आपको कोई वेबसाइट चलानी है, अब वेबसाइट पे लोग तो कभी भी आ सकते हैं, तो इसीलिए आपके पास एक ऐसा सर्वर या एक ऐसी हार्ड ड्राइव होनी चाहिए जो आपके वेबसाइट का डेटा स्टोर करे। मान लो कि मेरी कोई वेबसाइट है अमेजॉन जैसी, जिस पे मैं कुछ भी सामान बेच रहा हूँ रैंडमली। मान लो कुर्सी बेचने के लिए मैंने चेयर डॉट कॉम एक वेबसाइट बना दी। अब अगर मुझे चेयर डॉट कॉम को 24 घंटे चालू रखना है तो उसका सर्वर मुझे अपने कंप्यूटर पे नहीं रखना होगा, क्योंकि मेरा कंप्यूटर कभी बंद भी हो सकता है, बिजली कट सकती है मेरे घर पे। तो मैं एक Data Centre में जाऊंगा जहां पर प्रॉपर इस प्रकार का सेटअप है, वहां पर पावर बैकअप है, कभी भी बिजली गुल नहीं होगी, पावर जनरेटर्स लगे हुए हैं, बैटरीज लगी हुई हैं, यहाँ पर प्रॉपर कूलिंग सिस्टम है, और सबसे इंपॉर्टेंट फिजिकल सिक्योरिटी है कि यहाँ पर कोई भी घुसकर इस कंप्यूटर को तोड़ नहीं देगा, ना ही बाढ़ में, गर्मी में, सर्दी में ये, ये सिस्टम बंद होगा। इस प्रकार के Data Centre में जो ये सर्वर हैं, यहाँ पर मैं कुछ जगह किराए पर ले लूँगा और इस किराए की जगह में मैं अपनी वेबसाइट चलाऊंगा। तो मेरी वेबसाइट तो इस एक हार्ड डिस्क क्या है, इसके कुछ छोटे से हिस्से में ही चल जाएगी, लेकिन जो बड़ी बड़ी वेबसाइट्स हैं उनको चाहिए बहुत सारा स्पेस। अब आज के समय में आप सभी जानते हो कि हमारे पास क्या अवेलेबल होता है, क्लाउड सर्विस। तो जैसे आप लोग फ़ोन पे गूगल ड्राइव एटसेट्रा इस्तेमाल करते हैं, तो इसमें आप जो अपना डेटा स्टोर करते हो ना, वो आपके फ़ोन में तो स्टोर नहीं होता, तो वो इन डेटा सेंटर्स की हार्ड ड्राइव्स में स्टोर हो रहा है, और इसीलिए इन डेटा सेंटर्स की डिमांड लगातार बढ़ती जा रही है। तो माइक्रोसॉफ्ट की जो क्लाउड डेटा सर्विस है उसका नाम है अज्योर, उसका ये वाला लोगो है। तो अज्योर के लिए माइक्रोसॉफ्ट ने 2015 में भारत में 3 क्लाउड Data Centre स्थापित किए थे, और माइक्रोसॉफ्ट दुनिया में सबसे बड़े क्लाउड कंप्यूटिंग कंपनीज में से एक है। ठीक है, अज्योर की जो क्लाउड कंप्यूटिंग सर्विसेज हैं, they are one of the largest in the world. दूसरी अमेजॉन वेब सर्विसेज है, उस, वो भी बहुत बड़ी कंपनी है। तो माइक्रोसॉफ्ट के जो डेटा सेंटर्स हैं वो पुणे, चेन्नई, मुंबई में चालू हुए थे, और शुरुआत तो माइक्रोसॉफ्ट ने करी थी, लेकिन अब कई कंपनीज भारत में आ चुकी हैं। तो अब Amazon web services, IBM, NTT, इन सब के डेटा सेंटर्स भारत में स्थापित हो चुके हैं। माइक्रोसॉफ्ट ने बाद में बेंगलुरु, नोएडा और हैदराबाद में भी अपने सेंटर्स खोले थे, क्योंकि अब माइक्रोसॉफ्ट के अंदर बहुत सारे नए डिविजन्स हैं, जैसे कि artificial intelligence and research, cloud and enterprise group, experience and devices group. तो माइक्रोसॉफ्ट केवल विंडोज़ नहीं बनाती जो आपके कंप्यूटर में चलता है, है ना, माइक्रोसॉफ्ट का और भी बहुत सारा काम है और इस सब के लिए इनको बहुत सारे डेटा सेंटर्स की आवश्यकता पड़ती है। तो भारत में एक Data Centre बूम आने वाला है, इसकी चर्चा पिछले एक साल से चल रही है और इसीलिए ये लेक्चर मैं आपको पढ़ा रहा हूं और आप पढ़ रहे हैं, क्योंकि मेंस में इसी तरह के सवाल आते हैं कि अब भविष्य भारत का, डिजिटल इंडिया का क्या है, Data Centre इंडस्ट्री। तो पहले बीपीओ इंडस्ट्री टॉप की थी, वो तो चली रही है, अब नया क्या है, ग्रोथ किस सेक्टर में ज़्यादा है, तो वो इस तरह के सेक्टर्स में ज़्यादा है। तो क्राइसिल की एक रिपोर्ट ने ये बताया कि भारत में, अकेले भारत में डेटा कंजम्पशन 38% बढ़ चुका है एफ वाई ट्वेंटी वन में। तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि दुनिया में भी बढ़ा ही होगा। चलो भारत जितना नहीं बढ़ा होगा, लेकिन कम से कम 20-25% तो बढ़ा है। एग्जैक्ट डेटा मेरे पास पूरी दुनिया का नहीं है, ठीक है, हर कंट्री का अलग डेटा होता है। तो 38% तो केवल भारत में यूजेज बढ़ा है, क्योंकि लोग फ़ोन इस्तेमाल कर रहे हैं, क्लाउड सर्विसेज का इस्तेमाल करते हैं, आप अपनी फोटोज़ को क्लाउड में बैकअप करते हैं, हर चीज़ क्लाउड में बैकअप होती है अब तो। तो ये सारा डेटा जो है कहाँ पर स्टोर होगा, कहीं ना कहीं तो होगा ना। जैसे आप ये वीडियो देख रहे हैं, इसी का एग्जाम्पल ले लो ना, यूट्यूब का। ये लेक्चर मैंने अपने कंप्यूटर पे बनाया, लेकिन ना तो ये मेरे कंप्यूटर पे स्टोर हुआ है जो आप देख रहे हैं, ना ही ये आपके घर के फ़ोन या कंप्यूटर पे स्टोर्ड है। ये कहीं ना कहीं यूट्यूब के सर्वर्स पर लेक्चर स्टोर हुआ है, मैंने अपनी तरफ से अपलोड किया और आप अपनी तरफ से इसको स्ट्रीम कर रहे हैं या फिर डाउनलोड कर रहे हैं। तो ये बीच में जो Data Centre है ना, ये सारे यूट्यूब के या गूगल के काम कर रहे हैं। तो इसीलिए डेटा की खपत लगातार बढ़ती जा रही है। अब आज से लगभग 10-15 साल पहले ये सारे डेटा सर्वर्स यूएसए या फिर पश्चिमी देशों में हुआ करते थे। भारत से डेटा वहां जाता था, फिर वहां से यहां आता था, इंटरनेट की स्पीड भी स्लो हुआ करती थी। लेकिन अब ये डेटा कंजम्पशन इतना बढ़ चुका है कि इन कंपनीज को अपने सर्वर भारत में खोलना फायदेमंद भी है और एक तरह से इनकी मजबूरी भी हो चुकी है, क्योंकि इतनी कैपेसिटी है यूएस में अफोर्ड नहीं कर सकते कि भारत के सभी लोगों का डेटा यूएस में ये स्टोर करें। तो अब इंडिया में ही इन सेंटर्स में बढ़ावा आ रहा है और रिसेंट रिपोर्ट्स जो आई हैं इंडस्ट्री के ऊपर वो यही बताती हैं कि 2.5 से 3 गुना इंडस्ट्री बढ़ जाएगी 2 साल के अंदर अंदर। और इसमें कुछ शहर जैसे कि मुंबई बहुत ही फेवरेबल है। अकेले मुंबई शहर के अंदर 2.65 टाइम्स इंडस्ट्री बढ़ने वाली है विद इन 2 ईयर्स। तो यहाँ पर इस इंडस्ट्री को कैसे गेज किया जाता है, डेटा के माध्यम से नहीं, मेगावाट बिजली कितनी खपत हो रही है। तो भारत में जितने भी डेटा सेंटर्स हैं उनकी अभी खपत है 447 मेगावाट की। 2023 तक ये बढ़कर 1000 मेगावाट हो जाएगी, जिसमें अकेले मुंबई शहर में अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि 529 मेगावाट की खपत होगी। तो मुंबई और चेन्नई ये दो शहर हैं, ये काफ़ी स्टेबल हैं, इंडस्ट्री इनको प्रेफर करती है, यहाँ पे बिजली की पूरी सुविधा है, बिजली कटौती जैसे इश्यूज इतने नहीं है, फिजिकल सेफ्टी, इंफ्रास्ट्रक्चर सब कुछ बेहतर है। तो इसीलिए इन शहरों के अंदर ये नए सेंटर्स आ रहे हैं। और ऐसा नहीं कि केवल इन दो शहरों में, हैदराबाद, दिल्ली, एनसीआर, लगभग जितने जितने भी बड़े महानगर हैं जहां पर IT industries based हैं, वहां पर आपको ये डेटा सेंटर्स देखने को मिलेंगे। 2020 में भारत का पहला हाइपर स्केल Data Centre, जो साइज में बहुत बड़ा होता है, मतलब फिजिकल साइज नहीं बल्कि जो स्पेस हार्ड डिस्क में होता है उसके बेसिस पर मैं बता रहा हूँ, सर्वर में कितना डेटा स्टोर होता है, ट्रांसमिट होता है, उसके बेसिस पर इनको हाइपर स्केल डेटा पार्क कहते हैं, यानी कि बड़ा डेटा पार्क है। ये खुला है नोएडा में, ग्रेटर नोएडा में, योटा पार्क नाम है इसका। अब ऐसा नहीं है कि केवल माइक्रोसॉफ्ट या अमेजॉन वेब सर्विसेज ऐसी कंपनीज हैं जो डेटा सेंटर्स में इन्वेस्ट कर रही है।
दूसरी कई कंपनियां जिनमें डेटा की बहुत खपत है वो अभी तक क्या करती थी, इन कंपनीज से स्पेस को किराए पे लेती थी, लेकिन अब ये कंपनीज खुद अपने Data Centre खोल रही हैं। तो जैसे एयरटेल साढ़े तीन हज़ार करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट करेगा आने वाले तीन सालों में for its own data centre. और इस तरह से आप देखोगे कि कई सारी कंपनीज हैं जो ट्रेडिशनली इस क्लाउड डेटा वाले इंडस्ट्री में नहीं है, वो अपने खुद के डेटा सेंटर्स ओपन करने वाले हैं। लेकिन अब दुनिया में हर कंपनी तो अपना Data Centre खोल नहीं सकती। मान लो कि मुझे ही अपनी वेबसाइट चलानी है तो मैं जाकर कभी Data Centre नहीं खोलूंगा ना, इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट कैसे करूंगा। तो अभी क्या चलता है सिस्टम इंडस्ट्री में, कोलो फैसिलिटीज़ का। कोलो फैसिलिटी एक शॉर्ट फॉर्म है, ये टर्म याद रखना, प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। It is short hand for co location facility. Co location क्या होता है, एक ऐसा Data Centre जहां पर कोई भी बिजनेस स्पेस को किराए पर ले सकता है। अब यहां ध्यान से समझना, किराए पर आप फिजिकल स्पेस ले रहे हो, तो मान लो कि आपके पास ज़मीन है, आपने एक बढ़िया सा वेयर हाउस बना दिया, यहाँ कूलिंग फैसिलिटी बहुत चाहिए, ये सब गर्म हो जाता है तो इनको ठंडे टेम्परेचर पर रखना होता है, तो आपने एक शानदार ये रैक वाला पूरा कूलिंग फैसिलिटी वाला वेयर हाउस जैसा Data Centre बना दिया, सब कुछ है, लेकिन जो अंदर हार्ड डिस्क लगी है ना, यानी कि जो टेक्नोलॉजी वाला पार्ट है, वो आप नहीं लेकर आएंगे। तो आप ये स्पेस किराए पर दे देंगे, और किराए पर कौन लेने आएगा, स्पेस को, इस रैक को किराए पर ले लेगी, रेंट पे ले लेगी। आपको क्या प्रोवाइड करना है, जो मालिक है, building, cooling, power, bandwidth, physical security, चौकीदार वगैरह आपको बिठाने पड़ेंगे। लेकिन जो आपके कस्टमर हैं वो सर्वर अपने खुद के लेकर आएंगे और स्टोरेज स्पेस, टेक्निकल जितना भी काम है वो खुद करेंगे। और इस चेन में तीसरी कड़ी कौन है, वो व्यक्ति जो वेबसाइट चला रहा है जिसको सर्वर स्पेस की आवश्यकता है। तो अभी तक एयरटेल जैसी कंपनीज क्या करती थी, इस तरह की को लोकेशन फैसिलिटी में रेंट पर ले लेती थी इस स्पेस को, लेकिन जैसे जैसे उनकी ज़रूरतें बढ़ती जा रही हैं तो अब वो खुद अपना ही Data Centre बना लेंगे। तो ये बिल्कुल वैसा ही है जैसा कि कोई दुकान शुरू करता है तो पहले किराए की दुकान पर काम स्टार्ट करता है, जैसे जैसे बिजनेस बढ़ता है अपनी खुद की दुकान या ऑफिस बना लेते हैं। तो उसी तरह का कुछ फंडा यहाँ पर देखते हैं, लेकिन इनको नाम थोड़ा हाईफाई दे दिया जाता है, को लोकेशन फैसिलिटी। स्टेट पीसीएस में दो नंबर का सीधा सवाल आ सकता है, इस पर गलत मत करके आना। फाइनली कुछ रैंडम एडिशनल पॉइंट्स हैं। माइक्रोसॉफ्ट बहुत सारे नए Data Centre बना रहा है। 2021 में माइक्रोसॉफ्ट 10 देशों में Data Centre खोलने जा रहा है और हर साल 50 से 100 नए सेंटर माइक्रोसॉफ्ट खोल रहा है, data centre. Amazon web services भी एक बहुत बड़ी कंपनी है, इनफैक्ट माइक्रोसॉफ्ट की सबसे बड़ी कॉम्पिटिटर AWS ही है। AWS का भी एक Data Centre ऑलरेडी हैदराबाद में है और दूसरा Telangana में फिर से ये खोलने जा रहे हैं। 2022 तक ये चालू हो जाएगा और इसकी भी लागत लगभग पौने तीन बिलियन डॉलर, बीस हजार करोड़ से भी ज़्यादा है। तो इसी के साथ ये लेक्चर हम समाप्त करेंगे। इनका पीडीएफ आप दोनों टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। Unacademy पर आप यूपीएससी की तैयारी कर सकते हैं। भारत के बेस्ट एजुकेटर्स यहाँ पर लाइव पढ़ाते हैं। अगर आपको एक स्ट्रक्चर्ड मैनर में बैच के फॉर्मेट में तैयारी करनी है जहाँ पर आपका डेली एक शेड्यूल हो, तो फिर आपको प्लस या आइकॉनिक में से कोई एक सब्सक्रिप्शन ले लेना चाहिए। आइकॉनिक में एक एडिशनल बेनिफिट है कि आपको पर्सनल गाइडेंस मिलेगी एक मेंटोर के द्वारा।
जो भी सब्सक्रिप्शन आप लेते हैं उसमें आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा अगर आप महिपाल कोड यूज़ करते हैं। और ऑप्शनल की तैयारी भी आप यहाँ पर कर सकते हैं, लेकिन सबसे बेस्ट यही होगा कि आप ऑप्शनल और जीएस के कंबाइंड कोर्स को, कॉम्बो कोर्स को लें, जो अभी आपको 50,000 से भी कम प्राइस पर मिल जाएगा। अभी अगर आप 1 ईयर या 2 ईयर सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो मेंस तक आपका कोर्स वैलिड रहेगा। कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट सीरीज भी कोर्स के साथ फ्री है। ईएमआई ऑप्शन पर भी आप इस कोर्स को अवेल कर सकते हैं। किताबों का सेट, जीएस की किताबों का सेट आपको फ्री में मिल जाएगा। फीनिक्स रिविजन बैच, उसमें मैं अगले महीने मिडीवल हिस्ट्री पढ़ाने वाला हूं, तो अगर आपको मिडीवल हिस्ट्री पढ़ना है या रिवाइज करना है तो 19 अगस्त से मेरा कोर्स स्टार्ट हो रहा है, प्लस कोर्स है ये, और इसमें हम 6 दिन में पूरी मिडीवल हिस्ट्री पढ़ लेंगे। तो आप जल्द से जल्द सब्सक्राइब कीजिए और मिडीवल हिस्ट्री मुझसे पढ़िए। Use this code to get 10% discount. रविवार को 11 बजे कॉम्बैट ऑर्गेनाइज होता है, इसमें हिस्सा लेकर प्रीलिम्स का स्कोर इंक्रीज कर सकते हैं, प्लस स्कॉलरशिप जीतने का एक सुनहरा मौका है। कॉम्बैट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट दोनों में मिल जाएगा। 3 फ्री टेस्ट सीरीज चलती हैं प्रीलिम्स के लिए। Thank you very much for watching this. Have a great day.